नमस्कार दोस्तों आप सबको मेरी ओर से वरी हैबी निएर दोस्तों यहां मैं आपको कुछ बेसिक्स सिखाऊंगा की कैसे आप ड्रॉइंग स्टार्ट कर सकते हैं तो मैं आपको पांच टेकनीक सिखाउंगा जो कि budding artist के लिए है जो लोग start कर रहे हैं उनके लिए है तो five easy exercises for budding talents तो पहला exercise है tracing tracing मतलब किसी भी figure के ऊपर second time आपको उसी figure को करना है जैसे किंहां आप देख रहे हिं मैं एक स्वक्राइब केसे मोस थे विलति किए कर दाघ प्याइब को इसी ह्पूब करते हुए हैं हमें ये कुशिश करना है कि लाइन्स एक के पर एक पूरी तरीके से बने रहे इसके बाद दोस्तों दूसरा एक्सरसाइज है जैसे हम लोग कहते है पैलल लाइन्स यानि समांतरल लाइन रेखाएं यहां आपको एक सीधी लकीर खीशनी है और अगले लाइन्स को उसके पैलल खीशते जाना है देखे किस तरीके से मैं सब पैलल लाइन्स खीच रहा हूं यह देखिए यह नहीं करना है आपको हर लाइन उसके पहले वाले लाइन के पैलल खीशते रहना है अब तीसरे एक्सराइज में आते है यह इसी एक्सराइज का एक दूसरा रूप है इसको हम ल यानि वही exercise जो हमने थोड़ा पहले किया मगर अपकी बार उसको curvature में करता है सीधर lines में नहीं जैसे कि मैंने एक line कीचा है अब मुझे अगला line भी curvature में ही करना है देखे कैसे मैं एक curved line को parallel बना रहा हूँ देखे एक और example देखे यहाँ यह नहीं करना है हर line को बराबर तरीके से parallel करना है अब चौथा exercise इसे हम लोग बोलते है point to point यह बड़ा ही मज़दा तरका है इसमें हमें दो points बनाने हैं और एक सीधी लकीर खीजनी है ताकि हम लोग एक point से दूसरे point तक पहुँच जाए देखे यह गलत हो गया थी सावाला क्योंकि point to point इसमें आ नहीं पाया देखे अब बाच्वी और आख्री exercise यह point to point का ही एक और अलग रूप है जो कि है curved point to point आशा करता हूं आप लोग पहले से ही समझ रहे होंगे कि इसमें क्या करना है देखे यहां पर हमने तीन point यूज किया है और हम तीनों point को एक लकीर से जोडते हैं यहां मैंने कुछ easy lines draw किये है आप चाहे तो और भी complicated lines के साथ practice कर सकते हैं लेकिन तीनों lines को points के उपर से जाना है देखे यह तीस्ता exercise जैसे यह गलत हो गया दोस्तों यह कुछ 5 exercises है जो आपको practice करना है और अगर आप इनको करते रहेंगे तो आपकी drawings अच्छी हो जाएगी बहुत जल्दी अच्छी हो जाएगी best of luck bye